आ, मैं वहाँ पे नहीं पहुँच पाई। मैं हाथ जोड़ करके आप लोगों से माफ़ी चाहती हूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। Sheohar की लड़ाई में अब जो है ritu jaiswal जो है सामने आकर कैमरे पर हाथ जोड़कर Sheohar की जनता से माफी मांग रही है। आखिर माफी क्यों मांग रही है ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि Sheohar में जनसंपर्क अभियान करके कई एक प्रखंड और क्षेत्रों का दौरा कर चुकी हैं ritu jaiswal और साथ ही साथ तेजस्वी यादव उनके प्रचार में मंच पर मौजूद होते हैं और ritu jaiswal को जिताने की बात करते भी नजर आए हैं। अब जो है ritu jaiswal वो कैमरे पर सामने आई हैं और Sheohar की जनता से अपील की है और हाथ जोड़कर माफी भी मांगी है। ritu jaiswal माफी मांगती है कि जिस क्षेत्र में, जिस क्षेत्र की जनता मालिकों से वो मुलाकात नहीं कर सकी, संवाद नहीं कर सकती है, संवाद नहीं कर सकी हैं, उन सभी से माफी मांग रही हैं क्योंकि समय का अभाव है और समय बहुत कम बचा है। यानी आज तेईस मई है और आज जो है चुनाव प्रचार थम जाएगा, उसके बाद कल आचार संहिता और फिर जो है पच्चीस को वोटिंग होनी है। तो Sheohar लोकसभा का जो सीट है वो काफ़ी ज़्यादा हॉट सीट बना हुआ है और ritu jaiswal इसी के लिए जो है अब कम समय बचा है, तो जो भी क्षेत्र छूट गए हैं उसके लिए माफ़ी मांग रही हैं और साथ ही साथ कह रही हैं कि मेरा उद्देश्य किसी को भी आहत करना या दुख पहुंचाना नहीं होता है। और Sheohar की जनता को कह रही है कि आपका एक एक वोट का सम्मान रखूंगी, आप मुझे वोट दीजिए और Sheohar के विकास के लिए वोट दीजिए, न कि किसी के चेहरे पर और बाहुबल की धमक के आधार पर वोट दीजिए। तो क्या कुछ कह रही हैं ritu jaiswal, आप भी सुनिए।
नमस्कार, प्रणाम। मैं ritu jaiswal महागठबंधन से राजद की लोकसभा से प्रत्याशी, Sheohar लोकसभा से। आ, जब से मैं यहाँ पे भ्रमण कर रही हूँ Sheohar लोकसभा के एक ही गांव में और आप लोगों के बीच में जब मैं पहुँची हूँ, इतना प्यार, इतना मान सम्मान मुझे आप लोगों से मिला है जिसकी मैंने कल्पना भी नहीं की थी। मुझे बस दुख इस बात का है कि कई ऐसी पंचायतें जहां मैं नहीं पहुंच पाई, वक्त कम था, क्षेत्र बड़ा था, मैं वहां पे नहीं पहुंच पाई। मैं हाथ जोड़ करके आप लोगों से माफ़ी चाहती हूँ अपने नहीं पहुंच पाने का, पर मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी भावनाओं को समझेंगे। मैं इतना ज़रूर वादा करती हूँ कि अगर आपके आशीर्वाद से ये चुनाव जीत करके मैं आती हूँ तो आपकी पूरी भावनाओं का ख्याल रखूँगी और मेरा एक ही मकसद होगा Sheohar लोकसभा का विकास कैसे हो और आप लोगों के मान सम्मान में कभी कोई कमी नहीं आने दूंगी। मैं ऐसे कभी भी, मेरा व्यवहार ऐसा कभी ना हो कि जिससे कभी किसी को भी ठेस पहुँचे। आ, मैं फिर से कहती हूँ कि आप लोगों ने जो सम्मान, मान सम्मान, प्यार, आशीर्वाद मुझे दिया है वो मैं कभी भी नहीं भूल सकती हूँ। हमारा चुनाव चिन्ह जो है वो लालटेन छाप है। ईवीएम में सबसे ऊपर एक नंबर पे आ, बटन दबा करके आप मुझे आशीर्वाद दे सकते हैं चुनाव चिन्ह लालटेन छाप पे।
तो आपने सुना कि ritu jaiswal जो है वो कहती हुई नजर आ रही है कि आपने जो मान सम्मान और प्यार मुझे दिया है वो पाकर मैं अभिभूत हूँ और आपकी विकास के लिए, आपके क्षेत्र के विकास के लिए मैं सदैव आगे रहूंगी। बस आपका एक वोट जो है बहुत ही कीमती है, जो कि Sheohar के विकास की गाथा लिखने में काम आएगा। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। और आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद से ritu jaiswal की टक्कर है। 25 मई को चुनाव है, 4 जून को परिणाम सामने आएंगे। उस दिन पता चलेगा कि किसकी जीत होती है और किसकी हार होती है। फिलहाल इस खबर में इतना ही है। आपका क्या कहना है इस वीडियो को लेकर, ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। धन्यवाद।